ਮੈਂ ਸਿਰਫ ਉਹਦੇ ਇਨਸਾਫ ਲਈ ਸ਼ੇਰਨੀ ਬਣੀ ਹੋਈ ਹਾਂ ਵੀ ਮੈਂ ਮੇਰੇ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਇਨਸਾਫ ਦਵਾ ਕੇ ਰਹੂੰਗੀ।
जी हाँ, चाहे कुछ मर्जी हो जाए, मैं अपने बच्चे को इंसाफ दिलवा कर ही रहूंगी और इसीलिए ये निर्णय, ये बड़ा फैसला जो है कलेजे पर पत्थर रख कर सिद्धू की माता charan kaur जी को लेना पड़ा। आखिर क्या बड़ा फैसला लिया है उन्होंने अपने Pregnancy के बाद, क्यों ट्रोलर्स को वो सामने आकर जो है मुंह तोड़ जवाब दिया है, क्या कहा है उन्होंने, चलिए आपको बताते हैं। उन्होंने अपने latest speech में काफी कुछ जो है कह डाला अपनी Pregnancy के साथ साथ sidhu moosewala जी के इंसाफ को लेकर भी। आखिर क्यों वो प्रेग्नेंट हुई, क्यों वो गर्भवती हुई है, क्यों उन्हें अपने बच्चे को जन्म दे-, देना पड़ रहा है, क्यों पुनर्जन्म होने जा रहा है sidhu moosewala जी का, इन सारे सवालों के जवाब जो है सिद्धू की माता charan kaur जी के द्वारा जो है दे दी गई है। क्या कहा है उन्होंने, एक एक डिटेल, एक एक अपडेट हम आपको बताने जा रहे हैं। आखिर क्यों सिद्धू की माता charan kaur जी प्रेग्नेंट होते हुए जो है आग बबूला हो गई हैं सोशल मीडिया यूजर्स पर और खास तौर पे sidhu moosewala जी के दुश्मनों पर, जो लगातार उन्हें ट्रोल कर रहे हैं कि अट्ठावन की उम्र में दादी बनने की उम्र है और प्रेग्नेंट हो रही हैं, गर्भवती हो रही हैं, शर्म नहीं आती इस लेडी को। इस तरह की तमाम बातें कहने वालों को जोरदार तमाचा मारा है sidhu moosewala जी की माता charan kaur जी ने अपने इस बड़े फैसले से। क्या है वो फैसला, चलिए आपको बताते हैं डिटेल में। चैनल पर नए और सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से कर लीजिएगा सब्सक्राइब, साथ ही बेल नोटिफिकेशन ऑल पे भी दोस्तों जरूर प्रेस कीजिएगा ताकि हर लेटेस्ट अपडेट की जानकारी जो होगी टाइम टू टाइम आप तक पहुंचती रहेगी। सबसे पहले तो हम आपको बता दें कि sidhu moosewala जी की माता charan kaur जी जो हैं अट्ठावन साल की उम्र में गर्भवती हैं। उनके घर में, उनकी हवेली में जो है बहुत जल्द किलकारी गूंजने वाली है। डिलीवरी डेट भी नजदीक आ गई है। बताया जा रहा है मार्च के महीने में डिलीवर होने वाला है बच्चा, बच्चे का जन्म होने वाला है, sidhu moosewala जी का पुनर्जन्म होने वाला है। इसी बीच जब ये खबर सामने आई है, लीक हुई है जैसे ही, उसके बाद sidhu moosewala जी के फैंस ने, उनके प्रशंसकों ने जमकर सिद्धू की माता charan kaur जी का ध्यान रखना शुरू कर दिया। उनके लिए बधाइयों की बारिश कर दी। बधाइयों के कमेंट्स आप देख सकते हैं। कोई कहने लगा कि हम वाहेगुरु से प्रार्थना करेंगे कि आपका बच्चा और आप सही सलामत रहे और हमारे सिद्धू को सही सलामत जो है जन्म दे। कई कहने लगे माता charan kaur जी ही ऐसा कर सकती हैं, इतनी स्ट्रांग माता charan kaur जी ही हो सकती हैं। हम प्रार्थना करते हैं कि श्री राम जी जो है उन्हें शक्ति दे बच्चे को सही सलामत जन्म देने की। एक ने कहा कि लॉरेंस से बदला लेने के लिए आ रहा है छोटा सिद्धू। अभी से ही लोगों ने बच्चे का नाम भी डिसाइड कर लिया है। प्रशंसकों का कहना है कि माता charan kaur जी लड़का होगा और हमें पता है लड़का ही होगा, सिद्धू ही वापस आएगा, सिद्धू का पुनर्जन्म होगा, इसलिए उसका नाम आप sidhu moosewala ही रखना, कुछ और मत रखना। इस तरह की तमाम एडवाइस जो है, बधाइयां जो हैं, प्यार जो है, प्रार्थनाएं जो हैं सिद्धू की माता charan kaur जी के हवेली तक फैंस जो है कमेंट के जरिए पहुंचा रहे हैं। कहते हैं जैसी ही वाइब्स भेजते हैं वैसी ही वाइब्स जो है पहुंचती हैं।
कमेंट्स के जरिए बेशक ये अपनी प्रार्थनाएं, प्यार जो है पहुंचा रहे हैं सिद्धू की माता charan kaur जी उनके पेट में पल रहे बच्चे को, ये सारी चीजें जो है पहुंच रही हैं। लेकिन इसी बीच कुछ ऐसे अभद्र लोग हैं जो sidhu moosewala जी की माता charan kaur जी को ट्रोल करना उन्होंने शुरू कर दिया, बुरा भला बोलना शुरू कर दिया। उन्होंने साफ तौर पे ये बातें कहनी शुरू कर दी कि इस उम्र में जो है वो एक बच्चे को जन्म देने की कैसे सोच सकती हैं। तो हम आपको बता दें, उनके परिवार की तरफ से जो है ये अपील की गई है, साफ तौर पे कही गई है कि sidhu moosewala जी की माता charan kaur जी जो है ये खुशी-खुशी नहीं कर रही हैं, मजबूरन उन्हें करना पड़ रहा है। आपको बता दें, अरबों की जायदाद है sidhu moosewala जी के पेरेंट्स के पास, जो sidhu moosewala जी ने अपने मेहनत से, अपने खून पसीने से जो है उन्होंने जोड़ा था। आपको बता दें, इंडिया से लेकर विदेश तक जो है जुड़ा हुआ है बिजनेस sidhu moosewala जी का। सबसे बड़ी बात कि इस जायदाद को कौन संभालेगा। sidhu moosewala जी को अब तक इंसाफ नहीं मिला है, इंसाफ कौन लेगा? इन सभी सवालों का जवाब आने वाला बच्चा है। आप समझ सकते हैं sidhu moosewala जी की माता charan kaur जी ने किस मजबूरी में ये फैसला, ये कदम उठाया है। साफ तौर पे sidhu moosewala जी की माता charan kaur जी का उन ट्रोलर्स, उन बदतमीज लोगों को मुंह तोड़ जवाब देना है जो लोग ये कह रहे हैं कि अब दो साल बीत चुके हैं, अब क्या ही इंसाफ मिलेगा सिद्धू को, वो तो खालिस्तानी था। इस तरह की तमाम बातें कहने वाले लोगों को मुंहतोड़ जवाब दिया सिद्धू की माता charan kaur जी ने। साफ तौर पे कहा है कि मैं अपने बेटे को इंसाफ दिलवा कर रहूंगी, चाहे किसी भी कीमत पर हमें क्यों ना दिलवाना पड़े, चाहे मेरी जान ही क्यों ना चली जाए, मैं अपने श्रवण पुत्र को इंसाफ दिलवा कर दम लूंगी। और अब आपको बता दे, हवेली से जो है खबर सामने आई, लीक हुई, लीक किसने की, जिससे अपसेट है सिद्धू की माता charan kaur जी, पिता बलकौर सिंह जी। सिद्धू के परिवार वालों की तरफ से ही ये खबर लीक की गई थी, उनके चाचा की तरफ से ही, ताऊ जी की तरफ से ही, जो ताया जी की तरफ से ही, ताया जी के तरफ से ही जो है आपको बता दे ये खबर लीक की गई थी कि सिद्धू की माता charan kaur जी प्रेग्नेंट है, वो भी आठ महीने की और मार्च में डिलीवरी होने वाली है। उसके बाद से ही पूरे सोशल मीडिया पर ये खबर फैल गई आग की तरह। कुछ लोग खुश हुए तो कुछ लोग दुखी भी हुए, जो sidhu moosewala जी के दुश्मन है वो दुखी हुए कि हम तो ऐसा एक्सपेक्ट कर ही नहीं रहे थे, ये तो वो सरप्राइज दे डाला सिद्धू की माता charan kaur जी ने जो सिद्धू के प्रशंसक चाहते थे। वो चाहते थे कि सिद्धू की माता, सिद्धू के पेरेंट्स जो है एक बच्चा गोद ले ले, लेकिन गोद ना लेकर सिद्धू की माता charan kaur जी ने निर्णय लिया कि वो खुद जन्म देंगी अपने सिद्धू को, पुनर्जन्म होगा और आएगा और बदला लेगा मेरे सिद्धू का, और आगे जो सपने रह गए थे अधूरे, उन सपनों को पूरा करेगा सिद्धू का छोटा भाई। आपको बता दें, sidhu moosewala जी की माता charan kaur जी इस वक्त अपसेट हैं उन लोगों से जो उन्हें ट्रोल कर रहे हैं, बुरा भला बोल रहे हैं, और खास तौर पे उन लोगों से अपसेट है जिन्होंने इस खबर को लीक की थी। जी हाँ, उनके परि उनके चाचा जी ने, सिद्धू के चाचा जी ने जो लीक की थी इस खबर को, उससे वो अपसेट हैं। उन्होंने साफ तौर पे कहा था कि हम नहीं चाहते थे क्योंकि सिक्योरिटी रीजन थे और सिक्योरिटी रीजन की वजह से ही sidhu moosewala जी की जान गई थी। अब वो नहीं चाहती हैं कि इस बच्चे के ऊपर कोई आंच आए और इसी वजह से जो है सिद्धू की माता आग बबूला हो रही हैं, सिद्धू के पेरेंट्स आग बबूला हो रहे हैं और इस खबर को लीक करने से बिल्कुल भी वो नाखुश हैं। वेल दोस्तों, दो साल बीत चुके हैं हत्या के, अब तक जस्टिस नहीं मिला है। छोटा मेहमान आने वाला है, छोटा सिद्धू आने वाला है, sidhu moosewala जी का पुनर्जन्म होने जा रहा है। इसे लेकर आपकी क्या राय है? जो भी राय है जरूर लिखिएगा कमेंट सेक्शन में। साथ ही hashtag justice for sidhu moosewala भी अवश्य लिखिएगा। इस खबर को लीक करना चाहिए था या नहीं करना चाहिए था? उनके चाचा ने जो बताई थी ये खबर, sidhu moosewala जी की माता charan kaur जी की Pregnancy की न्यूज, ये खबर उन्हें देनी चाहिए थी मीडिया में या नहीं? इसे लेकर आपकी क्या राय है? जो भी राय है जरूर लिखिएगा कमेंट सेक्शन में। साथ ही हर लेटेस्ट अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।